Hello guys and welcome back to your channel Exam Republic. आपका अपने चैनल Exam Republic पे एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, कल UPPCS का prelims का जो एग्जाम है वो कंडक्ट कराया गया था। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, पेपर के एनालिसिस करेंगे, डिफिकल्टी लेवल को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे, फिर हम अंत में जानने की कोशिश करेंगे कि कट ऑफ क्या रह सकती है, जो कि आप में से बहुत से लोगों के मन में ये सवाल रहेगा। तो दोस्तों, शुरू में मैं आपको थोड़े से क्वेश्चंस दिखा देता हूँ जो कि करंट अफेयर्स और पॉलिटी हमने अपनी जो चैनल है उस पर अपलोड करी थी, वीडियोस रिसेंटली जो अपलोड करी थी उनमें से जो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे गए, ये मैं सिर्फ आपको इसलिए दिखा रहा हूँ जिससे कि आने वाले जो एग्जाम्स हैं MPPSC और हरियाणा जो कंडक्ट कर रहा है अपना prelims एग्जाम, उसमें आप इन वीडियोस को यूज कर पाएँ, क्योंकि UPPCS में जो करंट अफेयर्स और पॉलिटी के क्वेश्चंस हैं वो डायरेक्टली वीडियोस में हैं दिए हुए। तो छोटे छोटे वीडियोस हैं, अगर ये भी आप ये देख लेंगे करंट अफेयर्स के स्पेशली, तो आपको इन एग्जामिनेशन जो आने वाले हैं उनमें बहुत फायदा होगा। तो आइए दोस्तों, पहले फटाफट से देख लेते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस डायरेक्टली आए थे, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये रैंकिंग्स वाले वीडियो, ये बहुत इसमें व्यूज़ भी आए हैं मेरे, अराउंड 11-12,000 इसमें व्यूज़ भी हो चुके हैं। तो इसमें से क्वेश्चन हैप्पीनेस रिपोर्ट वाला डायरेक्टली मैंने आपको इसमें दिखाया था कि ये इंपॉर्टेंट वाले मैं आपको सारे कराऊंगा इसके अंदर। तो इंपॉर्टेंट ही देखते हैं हमारे चैनल पे, यही है कि हम सारा मैटर नहीं देंगे आपको, सिर्फ इंपॉर्टेंट जो पूछे जाएंगे वही देंगे। तो उसका एग्जाम्पल एक जो प्रीलिम फ्री हिट सीरीज है उसमें सिर्फ 3 वीडियोज ही मैं अपलोड कर पाया था, उसमें से भी कितने क्वेश्चंस है आप आगे देखेंगे, कितने डायरेक्टली एक वीडियो में से 3-4 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो वही आप देख लें तो वही काफ़ी है, यानी 1-1.5 घंटे का अगर आप देख लें वीडियो तो 5-6 क्वेश्चंस उसमें से ही बन जाते हैं, ठीक है। तो मिस वर्ल्ड का मैंने आपको बताया भी था कि मिस यूनिवर्स इंडिया की है, तो आपको कंफ्यूज करने के लिए Prelims Aces Series में ही जो अभी मैंने कराई है उसके अंदर ही आपको कहा था कि ये क्वेश्चन आएगा, क्योंकि जो यूनिवर्स वाला है वो इंडिया की है तो जनरली पूछते नहीं है वो, ठीक है, कंफ्यूज करने के लिए आपको दे देते हैं। तो ये आया था। WHO का सेंटर, ये भी Prelims Aces Series का प्लेसेस इन न्यूज़ वाले में देखा था हमने, ये भी प्लेसेस इन न्यूज़ में नॉइजियस सिटी ढाका जाना था, सेकंड पूछा गया था तो इंडिया के ही पूछेंगे वो, तो मुरादाबाद इसमें पूछा गया, तो ये आंसर था इसका, ठीक है। पीएम संग्रहालय कहाँ खोला गया है ये तो पता ही होगा आपको, बहुत न्यूज़ में रहा था, पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया था, कंट्रोवर्सी भी थी, ये प्लेसेस इन न्यूज़ वाले में अगेन Prelims Aces Series में था। उसके बाद ऑपरेशन गंगा वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो मैंने आपको तब भी बताया था, जो यूक्रेन वाली सीरीज है जिसके के अंदर अराउंड 30,000 के अराउंड व्यूज हैं, तो उसके अंदर भी ये मैंने आपको बताया था कि ये पूछा जाएगा आपसे, तो ये इंपॉर्टेंट रहा। बिम्स्टेक समिट के बारे में पूछा गया आपको, होस्ट कौन सा रहा, ये भी Prelims Aces, ये सारे दोस्तों एक ही सीरीज है जो कि मैंने आपको कहा था इंपॉर्टेंट इसमें से ही पूछे जाएंगे, करंट अफेयर्स के जो हैं वो स्पेशली मैंने कवर करने की कोशिश की थी, ठीक है। तो ये आगे जो आने वाले आपके एग्जाम्स हैं ना उसमें भी आप ये एक बार जरूर देख लेना, आपको बहुत हेल्प रहेगी, ठीक है।
चाहे आप चैनल उसके बाद सब्सक्राइब करना, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप देख ज़रूर लेना। फिर ये prelims फ्री हिट सीरीज, इसमें सिर्फ 3 ही वीडियोस अपलोड कर पाया था मैं, छोटी छोटी 15-15 मिनट की, 10 मिनट की। तो इनमें से ही फ्री हिट्स का मतलब ही मैंने ये रखा था कि जो डायरेक्टली आपसे हमेशा पूछता है जो कमीशन है, और हर बारी आगे भी पूछे जाएंगे। तो अमेंडमेंट वाले वीडियो में से ही 3 अमेंडमेंट्स पूछ ली उन्होंने, ठीक है। 86th amendment Delhi की जो थी, 69th और ये 73, 74। तो हमने सारी अमेंडमेंट नहीं की थी, रिसेंट अमेंडमेंट्स करी थी और जो इंपॉर्टेंट थी वो करी थी। तो इनमें से ही 3 क्वेश्चंस बन गए डायरेक्टली। स्केड्यूल्स वाले में मैं कहा था ये क्वेश्चन भी हर बारी पूछते हैं, फ्री हिट्स वाला इसमें भी आ गया आपका। फिर मेन बूस्टर सीरीज में जो SDGs हैं, इस पर भी 2 क्वेश्चन बने थे। एक तो ये मैच the following वाला था, इसमें मैंने आपको ट्रिक भी सिखाई थी कैसे याद करने हैं आपको, तो इसको आप देख सकते हैं जाके। वेरी इंपॉर्टेंट, हर कोई क्वेश्चन पेपर में ये आपसे पूछा ही जाएगा, SDG very important है ये, ठीक है। तो इनमें से पूछे गए थे, 2 क्वेश्चन ही पूछे गए थे, तो ये इंपॉर्टेंट रहे थे, ये भी हमने डिस्कस करा था। फिर ये थोड़ी पुरानी सीरीज़ का मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि इसमें डेज इंपॉर्टेंट, वो डेट्स तो हर साल वही रहती है ना, तो इसीलिए मैं रिपीट नहीं करता हूँ अपने वीडियोस में। तो ये पुरानी में से टाइगर और बायोडाइवर्सिटी डे कब होता है ये हम सब देखते रहते हैं, ठीक है। उसके बाद लोतक लेक में बहुत बारी बता चुका हूँ लोतक लेक के बारे में, कीमिल लामजाओ नेशनल पार्क के बारे में, तो ये भी ये एक मैंने स्क्रीनशॉट लिया, पर ये बहुत हर वीडियो में मैं आपको जो एनवायरनमेंट की उसमें आपको ये रामसर साइट के बारे में बताता हूँ, उसमें जनरली डिस्कस हो ही जाता है ये, ठीक है। स्वनिधि स्कीम्स जो देखते हैं हम, जल जीवन मिशन, ये भी सारा हमने डिस्कस करा हुआ है। पॉलिटी के तो आप कहीं से भी करें, मेरी वीडियो से करें या कहीं से भी करें, आपको सेम ही क्वेश्चन रहेंगे। तो इंपॉर्टेंट मैंने आपको इसमें से भी आपको केशव नंदा भारती के इसमें ये बताया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था बेसिक स्ट्रक्चर वाला, बहुत बारी पूछा गया, रिपीटेड क्वेश्चन है ये। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बारे में जाना था, इसके अंदर CAG का रोल है, CAG की रिपोर्ट को ये एनालाइज करते हैं। उसके बाद ये हर वीडियो के बाद मैं आपको रिवाइज भी कराता था कि आपको पार्ट नंबर और आर्टिकल्स कौन कौन से याद करने हैं, तो उसमें ही अरेंज करने में आ गया था। ये सिंपल क्वेश्चन था हालांकि, ठीक है। उसके बाद ये जो ड्यूटीज़ हैं इसकी मैंने आपको स्टोरी बना के बताया था कैसे याद करनी है, एक बार आप देख सकते हैं। जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं आप 11 हैं, 10 नहीं है याद रखना, तो इसमें से भी पूछा गया था ये कौन सी नहीं है, ठीक है। तो टाइगर रिजर्व दुधवा वाला पूछा गया था, तो सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। तो एनालिसिस देख लेते हैं, आपकी एनालिसिस कर लेते हैं, पेपर का डिफिकल्टी लेवल जानने की कोशिश करते हैं और उसके बाद देखेंगे कट ऑफ क्या रहती है, ठीक है। तो एनालिसिस ये मैंने हमेशा की तरह डिवाइड करे हैं सब्जेक्ट्स के बारे में, history, polity, geography, current affairs, environment, economy, science, UP related and miscellaneous, ऐसे डिवाइड करें हैं। तो इसके अंदर जो मेरे को सबसे जो डिफिकल्ट पार्ट रहा, ये देखिए मेरे एनालिसिस है, मेरी अपनी जो लेवल ऑफ लर्निंग है उसके बेसिस पे मैं बता रहा हूँ आपको। आपके लिए कोई सब्जेक्ट और अच्छा हो सकता है या कोई उसमें आप स्ट्रांग हो सकते हैं, मेरे लिए जो है मैंने उस हिसाब से करा है आपको, ठीक है। तो हालांकि मेरी हिस्ट्री इतनी वीक नहीं है, ठीक ठाक है, मॉडरेट कहूँगा मैं, ठीक है। हालांकि करंट जो बेसिकली जो मॉडर्न हिस्ट्री है वो तो काफ़ी सही है, तो उस हिसाब से भी मेरे को लग रहा है कि 15 क्वेश्चंस बहुत डिफिकल्ट पूछे गए हैं 23 में से, ठीक है। 23 क्वेश्चन हिस्ट्री एंड कल्चर के थे, उसमें से मेरे ख्याल से 15 जो थे डिफिकल्ट इसलिए थे क्योंकि एंशिएंट की तरफ ज़्यादा हम शिफ्ट रहे हैं इसके अंदर। एंशिएंट या मिडीवल के बारे में बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं। जनरली मॉडर्न हिस्ट्री पूछते हैं, पर इसमें पूछे गए हैं, इसलिए मेरे को ये डिफिकल्ट लगा। पॉलिटी बहुत आसान थी मेरे हिसाब से, ईजी क्वेश्चन जो डायरेक्ट क्वेश्चन से जो हमने करे भी थे, साथ आप सीधे सीधे कर सकते थे। उसके बाद करंट अफेयर्स बहुत अच्छे थे, 25 क्वेश्चन पूछे गए हैं करंट अफेयर्स के अंदर, और इसमें से आप 20 तो आप आराम से कर सकते थे अगर आपने वीडियोस देखे हैं तो, बहुत आराम से, आसान क्वेश्चन थे, डायरेक्ट क्वेश्चन थे, ठीक है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट इन्होंने फोकस करा है ना वो है साइंस। साइंस से बहुत क्वेश्चन पूछे हैं। अब मेरी बैकग्राउंड साइंस की है तो हो सकता है मेरे को इसलिए आसान लगी साइंस, लेकिन मेरे हिसाब से जो 50% क्वेश्चन यानी 22 में से 11 क्वेश्चन बहुत ही ईजी से डायरेक्ट थे। आपको भी मोस्टली लोगों को अगर आपने बेसिक भी पढ़ी है ना तो आप कर लेंगे ये क्वेश्चन, काफ़ी आसान थे, ठीक है। और इस हिसाब से हमने देखें तो 46 क्वेश्चन बहुत ईजी थे, मॉडरेट क्वेश्चन 53 और डिफिकल्ट क्वेश्चन 51। तो जो लोग कह रहे हैं ना पेपर बहुत ईजी था, बिल्कुल भी नहीं, ईजी तो नहीं था, मॉडरेट लेवल में कहूँगा, मॉडरेट टू डिफिकल्ट में ही रखूंगा, ईजी तो नहीं था। पिछले साल से आप कंपेयर करेंगे हाँ तो 19-20 का फर्क हो सकता है कि थोड़ा सा ईजी है पिछले, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे गए हैं, पर उसमें यह भी रहता है ना कि अगर आपको आता है तो आता है, नहीं आता तो फिर वो जीरो ही है, तो इसमें आप एनालाइज नहीं कर सकते, फैक्चुअल क्वेश्चन रहते हैं। तो ईजी तो नहीं है, मॉडरेट टू डिफिकल्ट ही मैं इसे कहूँगा, ठीक है। तो ये थी हमारी एनालिसिस की क्या डिफिकल्टी लेवल रहा। तो इसके बेसिस पे अब जो हम हमेशा की तरह मॉडल बनाते हैं कट ऑफ का, इसके अंदर मैंने बस थोड़ा सा चेंज किया कि इजी में मैं पहले मानता था कि 90% एक्यूरेसी से आप कर रहे हैं, पर इस बार ही मैंने माना है कि आप 95% से कर रहे हैं, तो 90 to 95 रहेगा, इतना वेरिएशन रहेगा, वो हमने नेट क्वेश्चंस और मार्क्स में भी आपको दिख जाएगा एंड में। तो 90 to 95 आप ईजी परसेंट क्वेश्चन आप कर रहे हैं, ईजी वाले जो हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस पे जो कट ऑफ है वो मेरे हिसाब से 84 to 86 रह सकती है। जो लोग 90 कह रहे हैं ना, अभी 90 रहने दीजिए उनके लिए, अभी जो कीज आ जाएंगे एक दो दिन में आयोग की, उसके बाद आप बात करिएगा कि कितने आपके सही रहे। कुछ क्वेश्चन तो डिलीट भी होंगे, खैर 3-4 क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें डाउट है और कुछ में फैक्ट्स गलत है, जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2022 वाला है तो वो 2020 का है तो 22 दिया हुआ था, तो वो क्वेश्चन भी डिलीट होना चाहिए। तो ऐसे 3-4 क्वेश्चन डिलीट होंगे, फिर उस हिसाब से मार्क्स ऊपर नीचे हो जाते हैं ऊपर। तो इस हिसाब से जो मॉडल के हिसाब से मेरे आ रही है वो 84 to 86 आ रही है। अब जो लोग 90 प्लस कह रहे हैं आप कहने दीजिए, 2020 में भी लोगों ने 90 प्लस कहा था, मैं चैनल का नाम नहीं लूंगा, कई लोगों ने कहा है उसके अंदर कि बहुत वो बोल रहे थे कि 95 90 ऐसे जाएगी क्वेश्चंस, तो वो उसका आपने देखा ही है जो आयोग ने रिलीज़ की है 2020 की, उसके अंदर 110 कट ऑफ रही है, ठीक है।
तो उस हिसाब से 110 मार्क्स, ठीक है। तो उस हिसाब से मेरे हिसाब से भी इस बारी भी जो कट ऑफ है ना वो 110 से 114 नंबर और 84 टू 86 क्वेश्चन रह सकती है जनरल कैटेगरी की। तो कैटेगरी वाइज भी एक बार देख लेते हैं। तो ओबीसी और जनरल और ईडब्ल्यूएस की जनरली सेम ही रहती है। ईडब्ल्यूएस की एक बारी तो ज़्यादा ही चली गई 2020 में, तो ये हो सकता है ज़्यादा भी चली जाए, तो लेकिन इसी रेंज में रहनी चाहिए 110 से 115 मार्क्स, 85 क्वेश्चन अगर नेट बन रहे हैं आपके। फीमेल के लिए इसमें आप कम कर सकते हैं 3 या 4 क्वेश्चन, तो 81 टू 83 रह सकती है, 105 से 109 नंबर। एससी के लिए 78 ±2 और एसटी के लिए 73 ±2। तो दोस्तों ये मेरी एनालिसिस है, आपकी अलग हो सकती है। कमेंट्स में आप ज़रूर बता सकते हैं आपका क्या व्यू है, आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। एक बार ये ऑफिशियल आंसर की आ जाने दीजिए, उसके बाद हम और डिस्कस करेंगे। और CSAT जो लोग कह रहे हैं ना आसान था, बिल्कुल भी आसान नहीं था, बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस थे। अगर आपको मैथ्स नहीं आती है ना, मैथ्स में आपकी दिक्कत है, तो CSAT में भी आपको डिफिकल्टी रहेगी इस बारी भी। तो CSAT का कभी और डिस्कस करेंगे हम डिटेल में, एक बारी कीज आ जाने दीजिए, उसके बाद डिस्कस दोबारा करेंगे। तो दोस्तों अब जो आने वाले एग्जाम्स हैं, जो इस हफ्ते होने वाला है मध्य प्रदेश का prelims और फिर अगले महीने होने वाले हरियाणा का, तो दोनों के लिए आप वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, एज वो एक एक्चुअल रिवॉर्ड भी होता है हमारा इतनी मेहनत करने का। तो दोस्तों अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy learning and all the best for your upcoming exams.